रिसेंटली मैंने एक वीडियो बना है तो दुनिया के बेस्ट सेलिंग फोन्स के बारे में है और उसमें मैंने काफी सारे अलग-अलग फोन्स को कवर किया था जैसे Nokia 1100, Nokia 3310, Nokia 3310 लेकिन स्मार्ट फोन्स के बारे हमें क्या था आने कि काफी सारे iOS, Android, काफी सारे दूसरे mobile operating system के स्मार्ट फोन्स पिछले काफी समय से वाइलेबल है तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में दुनिया के top 5 most popular स्मार्ट फोन्स के बारे में और इस लिस्ट में जो number 5 है उस पर तो टाई हो गया है वह हुई है 70 million याने कि 7 crore units इन दौनों फोन्स की बिख चुके जो कि काफी बड़ा number है और खास बात तो यह कि दौनों के दौनों flagship phones थे और दौनों के दौनों rival companies की तरफ से आते थे और दौनों के दौनों फोन 2012 में ही लांग चुए थे अगर बात करें आइफोन 5 की तो पहली बार आइफोन था जो कि 4 इंच के डिस्प्ले के साथ आपको देखने को मिला था और metal board देखने में काफी जादा premium था वहीं बात करें Galaxy S3 की तो यह 4.8 इंच की screen के साथ आया था उस समय टच विस पे चलता था उस समय काफी जादा popular phone था और पहली बार तो Samsung है ना उसने काफी बड़े phones को बनाना चालो किया था क्योंकि Note Series में काफी जादा success मिली थी इसलिए Galaxy S3 काफी जादा popular हुआ iPhone 5 अपने बड़ी screen के साथ काफी जादा popular हुआ हा लेकिन iPhone 5 के नदरा को जो build quality थी थी ना वो जादा अच्छी मिलती थी जो S3 थी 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 ना वो plastic build के साथ आता था लेकिन Android fans ने चूज किया Galaxy S3 को iOS fans ने चूज किया iPhone 5 को और इसलिए number 5 पे टाई हो जाता है दोफनों के बीच में इसलिए आइफोन सेवन प्लस मार्केट में काफी जादा बेखा था सिर्फ और सिफ अपने पोट्रेट मोड़ और टेली फोटो लेंस के कारेंट इसलिए इसके बाद number 3 position आती दुनिया के सबसे जादा बिखने वाले Android smartphone की बारे में जो की है Samsung Galaxy S4 जिसके अभी तक 80 million याने की 8 करोट उनिट्स ग्लोबली बिख चुकिये यह Galaxy S3 के बाद आयता है फोन 2013 में लाँच हुआ था उस समय देखा जाए तो उस समय के साफ से काफी भड़िया फोन तक काफी भड़िया प्रोसेसिंग पावर देखने को मिलती थी जैसे कि इसके अंदर आपको एयर वियू आई ट्रेकिंग हैंड जेस्चर काफी अमेजिन फीचर थे और उस समय जो समय आपने फोन के अंदर काफी कमाल कमाल को इनोवेटिव चीज़े डालता था और इसलिए गैलक्सी एस फोर है वो इस लिस्ट में आ जाता है थर्ड नं 50,000,000 याने की 15 क्रोड उनिट बिक चुके हैं और खास बात इस फोन की है कि कोई बजेट सेंट्रिक फोन मिलके बनाया था नो कहने हां माना कि थोड़ा सा जादा महेंगा था लेकिन फ्लेक्षे जटा महेंगा नहीं था आप इसका में रीजन यह था कि फ्लेक्षे फोन में इंटरनल स्टोरिज देखने को मिलती थी और 16 जीवी का मेमोरी कार्ड इस फोन में लग सकता था लेकिन और आल काफी जाद इंटरस्निंग फोन था 2009 के साब से काफी बढ़िया चीज से लगती थी लोगों को काफी सही प्राइस पाय तो नोकिया जैसा ब्रांड था और इस आइफोन 6 और आइफोन 6 प्लस की इन फोन की जो यूनिट्स जो ग्लोबली बिखी न वो थी 220 मिलेड यहाने की 22 करोड यूनिट मतलब ग्लोबली बिखी इन दौनों की मिलाकर जो की बहुत ही जादा बड़ा नंबर है और खास बात इन दौनों की यह थी कि पहली बार एप यह एंडुरॉइड फोन जो काफी लंबे समय से बड़ी स्क्रीन के साथ आ रहे थे आप आइफोन यूजी के टिगरी में आ गया और बहुत ही जबर्दस सेल्स हुई थे आइफोन 6 और आइफोन 6 प्लस की क्योंकि जो लोग एक बड़ा फोन लेना चाहते थे न उन लोग क चलिए आइफोन 6 प्लस आ गया था और इसलिए आइफोन 6 और आइफोन 6 प्लस है अभी तक कि एपल के सबसे जादा सबसे जादा आइफोन पेचे थे अपनी पूरी हिस्ट्री के अंदर जो कि काफी जादा कमाल की बात हो जाती है और अगर आप लोग को लग रहा है कि अच्छा बिखना चालू होता है ना तभी कंपनी उसे बंद करके उसका अगला वर्जिन ले आती क्योंकि कॉंप्टीशन जो है कंपनी के बीच में काफी जादा बढ़ी है इसलिए कम कम टाइम में काफी जादा फोन को निकाल पाती है अब पहले क्या होता था कि एक फोन तक साल देर साल दो साल तक मार्केट में रहता था इसलिए उसके इतनी जादा यूरेट्स बिख जाती थी अब 6 महीने के अंदर या अगर फोन डिसकंटीनियो हो रहा है तो कैसे दुनिया का बैस सेलिंग फोन बन सकता है यह एक सोचने वाली बात है और दूसरी सोचने वा 15 तक देखी गई हैं और उसके बाद ग्लोबल स्मार्ट फोन शिप एट में डेकलाइन देखना चाले हुआ है और अभी तक वो डेकलाइन आपको अभी तक देखने को मिल रहा है याने कि काफी सारे लोग थे जिन्नों ने उस समय पहली बार अपने फोन को खरीदा था और तो धीरे-धीरे करके स्विच कर रहे याने कि पहले जितने फोन्स बिका करते थे आज के समय में फोन्स उतने जादा नहीं बिखते हैं लेकिन अच्छी बात यह कि काफी इंटरस्टिंग इंटरस्टिंग फोन्स आपको रोजाना देखने को मिलते रहते और देखने वाली इस वीडियो में थांक यहां को वीडियो देखने के लिए गुड़ बाई